लाहोर के केई इलाखों को कर राद 12 बज़े के बाद 15 रोज के लिए बंद कर दिया जाएगा वजीर सेहत पंजाब यासमीन राशित कहती हैं लाहोर करोना का गड़ बंता जा रहा है शादरा, शादबाग, हर्बंसपूरा, मजंग, केंट, गुलबरक, बॉल्ल सिटी, इलामेक बाल टॉम के अलाके शामिल हैं इस दोरान ग्रोसरी, मैडिकल स्टोर्स, दूर्द, दही की करोना से पांच हजार दोसो अटालीस अफराद मतास्र, मजमूई तादाद एक लाग चुवालीस हजार से तजावस कर गई, पंजाब में चवण हजार, सिंद में तरिपन हजार, खैबर पक्तून खा में अठारा हजार, बलोटिस्तान में आठ हजार से जाएद अफराद क वजीरे खारजा शाहमूद कुरेशी का भारत को चैलेंज, कहा हम उन्हें मुझाफराबाद और वो इमरान खान को सीरी नगर आने की दावत दें, दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा, कश्मीरी आज जितने भारती सरकार से मुत्तवर हैं, पिछली साथ आईयों में नहीं थाए, वजीरे खारजा ने भारती वजीरे दिफा के मनगरट बयान को जवाब देते हुए कहा, कि मुदी सरकार घलत शाहमी का शिकार है, पाकिस्तान ने भारती वजीरे दिफा के बेबुनियाद वेयानात सख़ती से मस्तरत कर दिए, तर्जमान दफ्त आजमा हैं भारत की सिक्योर्टी फोर्सिस जानी मकाबलों में कश्मीरियों को शहीद कर रही है मकबूजा कश्मीर में काबिस भारती फोर्सिस को करोना की आड़ में कश्मीरियों जवानों को सताने का नया बहाना मिल गया करंटीना के नाम पर वादी वापिस आने वाले तलबा को भारती फोर्टिस तरह तरह की जिस्मानी अजियतें पहुचाने लगे तलबा को गाड़ियों में बार्डर सिक्योर्टी फोर्टिस के कैम्प ले जाया गया इनकार पर तशद्द्द का निशाना बनाया गया चीनी सत्तर रुपे फरोख्त करने का क्या बना इसलामबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अथर मिनला का सवाल एडिशनल अटार्णी जर्नल ने बताया मार्किट में चीनी सत्तर रुपे किलो दस्तियाब नहीं खतो किताब़ जारी है चीफ जस्टिस ने कहा फिर तो बात ही खत्म हो गई हुक्मे इमतना तो चीनी की कीमत कम करने से मश्रूत था अदालत इस तरहा कीमतों का तायून नहीं कर सकती ये तो एग्जेक्टिव का काम है अदालत में 19 जून को शुगर मिल्ज असूसियेशन का केस मकरर किया मुल्क में पेट्रोलियम मस्नुआत या तिल्लत नहोर हाई कोर्ट में प्रिंसिपल सेकेर्टरी वजीरियाजम सेकेर्टरी पेट्रोलियम की जाती हैसियत में तलब कर लिया चेर्मेन ओगरा और दिगर फ्रेकेंट भी 17 जून को तफसीरी रिपोर्ट समय तलब हजरत मुहम्मद अलियाजम के नाम के साथ लाजमी खात्म नभी जीन लिखने की करारदात मतफिक का तोर पर मन्सूर करारदात सिंद असम्बली में MQM के रुकने असम्बली मुहम्मद हुसैन ने पेश की करारदात में कहा कि अल्लब ताला ने नबूवत के दर्वाजे बंद कर दिये है हज़त मुहम्मद सलिलाहु अल्याहिव जीन का नाम मुबारक जब जहां लिखा जाए खात्म नभी जीन साथ लिखा जाए इसलामबाद हाई कोट में तालीमी अदारे कोलने से मतालिक दर्खास मुस्तरत अदालत ने रिमार्क दिये वबा से कैसे निम्टा है ये हकूमत का काम है अदालत एक्जेक्टिव के कामें मुदाखलत नहीं करेगी हमने तो अदालते भी हकूमती पॉलिसी को मते नज़र रखते हुए खोली है एफ आई ए को अमरीकी खातून संथियार्ची के खिलाब मुकदमा दर्ज करने का हुकम एडिशनल सेशन जज इस्लामबाद जहांगी रावाद ने महफूस किया गया फैसला सुमा दिया अदालत ने संत्यार जी के खिलाफ मुकद्दमा दर्ज ना करने का हुकुम देने से मुतालिक विफाकी तहकीकाती अजंसी की दर्खात मुस्तरच कर दी विजारते साइंस के केलेंजर के मुताबक एद लज़ा 31 जुलाइ बरोज जुमा को होगी विफाकी वजीर फवाद चौधरी का ट्वीट मजीद कहा 21 जुलाइ को जिर्खाज का चांड कराची और इसके एर्दगिर्द के अलाकों में देखा जा सकेगा चांड की लोकेशन के लिए एप रुएथ भी इस्तमाल कर सकते हैं रुपे की निस्बा डॉलर के कदर में इजाफा इंटर बैक में 34 पैसे अजाफे से डॉलर एक सो चौन सुट रुपे साथ पैसे पर ट्रेड दूसरी जानेव स्टॉक एक्सचेंज में 254 पॉइंट्स की कमी के बाद 100 इंडेक्स 34356 पॉइंट्स की सथा पर आ गया कमी क्रिकेट टीम का दोरा एंगलेट, PCB और ECB के दर्म्यान आज वीजियो लिंक रापता होगा दोनों बोर्ट्स के हकाम के दर्म्यान पाकिस्तान टीम की रवानगी और सेरीज के शेजूल पर बातचीत होगी कमी क्रिकेट टीम के फास्ट बॉलर वहाब रियास का बड़ा यूचप अमरीका में नस्ल परस्ती के खिलाब इतजाज का सिल्सला जारी लौस एंड्रीस में लोग शड़कों पर निकलाए अटलांटा में स्याव फार्म को गोली मारने वाला पॏलिस एहलकार बरतर अटलांटा पॏलिस ने वाकर की वीडियो जारी कर दी नसल प्रस्ति के खिलाब बर्तानिया और लीड्स में भी मुझाहिरे गांधी का मुझस्मा हचाने के मतालबे पर बर्तानिय हुकाम ने उसे ढाम दिया दुनिया में करोना से 80 लाग के खरीब अफराद मतासर हलाकतों की तादाद 4,35,530 में हो गई बीजिंग में नए कैसे सामने आने का सिर्सला जारी चीन के दालन हुकूमत के मजीद 10 लागों में लॉक जोन, भारत में 325 अमवाद, अमरीका में करोना वारस से अब तक 1,17,853 अफराद मोद के भूं में चले गए साहिवाल में सफाक कातलों ने पांच बेनों के एकलो तेबाई को कतल कर दिया वाक्य थाना फटशेर की हदूत तारग बिल जियाद कॉलूनी में पेशाया चोबीस साला हैदर घर की तरफ जा रहा था कि नामालूम मोटरसाइकल सवाद गोलिया मार कर फरार हो गए खानकार डोगरा में करिकेट की जीत दूसरी टीम को बड़दाश ना हो सकी मुखालिफ टीम के खिलाडी हो मोजिम मुस्वन और इर्फान ने हमला कर दिया 16 साला हस्नियान बल्ला लगने से भी होश हो गया हस्पताल मुन्तकिल करने के दौरान रास्ते में दम तो लिया कला दीदार सिंग में सोतेले विच्टो ने फाइरिंग करके मा को कतल कर दिया मुल्जिमान की बाप शोकत अली से दूसरी शादी पर रंजिश चल रही थी इस से कबल भी मुल्जिमान ने अपने बाप और सोतेली मा को फाइरिंग करके जखने किया फिरोजबाला में लैस्को की घफलत एक ओट जान ले गई च्छत के उपर से गुजरने वाली तारों से चक्राकर नौजवान जांभक आकब च्छत से दर्वासे लेने गया था उच्छा के मताबक तारे घरों के उपर से गुजर कर कारखाने को सप्लाई दी गई है और बार खान में एक्साइस की खुफिया इतला पर कारवाई ट्रक के खुफिया खानों से करोड़ों रुपे के पंद्रा मन चरस बरामत मुजिमान गिरफतार मनश्याद कोईटा से बरास्ता रुकनी मुलतान मुलतान मुंतकिल की जा रही थी ट्रक को चेक पोस्ट पर रोग कर तलाशी ली गई थी अस्तलाम वालेकम कोहे नूर में खुशाम अदीद मैं हूं मिस्स बास सेड हेडलाइन जानी भड़ेंगे खबरों की तफसिलात की जाने M.P.A. अजमा कारदार को तरजमान हकुमते पंजाब के अहुदे से हटा दिया गया नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है वजीर इतलाद पंजाब फ्याजुलहसन चुहान का कहना है M.P.A. अजमा कारदार को तरजमान हकुमते पंजाब के अहुदे से हटा दिया गया है नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है वजीर इतलाद पंजाब फ्याजुलहसन चुहान का कहना है के उसमा कारदार बतोर मेंबर मीडिया स्ट्रेटेजी कमेटी तरजमान हकुमते पंजाब थी कोहिनूर न्यूस की खबर पर एक्शन विहाडी की नवाही बस्ती अता मुहमत में गर्मेंट प्राइमरी स्कूल की अमारत को कबजा माफिया से वागजार करवा लिया गया अमीर खान नामी बासर शक्स ने स्कूल की चारदेवारे गिरा कर एहाता में जानवर बांद रखे थे और कमरों में चारा रखकर कबजा किया हुआ था जिससे सेंक्डों बच्चों को मस्तक्बिल खत्रे में पढ़ गया था कोहे नूर न्यूस पर खाबर नशर होने के बाद अफसरान ने जानवरों को बाहर निकलवा कर अमारत की मरम्मत का काम शुरू करवा दिया अहले अलाका की तरफ से कोहे नूर न्यूस को खिराज तहसीन प्रेश किया गया माचीवाल में कोहे नूर न्यूस बना आवाम की आवाज चंद रोस कब लगला मन्जी में तामिराती काम मुकमल ना होने के बारे में निूस नशर हुई थी जिस पर आला हुकाम ने नोटिस लेते हुए 58 लाक रुपे की गरांट जारी करते हुए ट्रेंडिंग का काम मुकमल करके छेकेदार को काम पर लगा दिया है इंतिजामिया की तरफ से जल्द जल्द काम मुकमल करने के कामात भी जारी कर दिये गए है अहले लाका अंजमन अड़्टियां और ताजरान के तरफ से केर नियूज की इस काविश को सराते हुए खराजे तहसीन पेश किया गया अवाम को खुशी रास ना आई पेट्रोलिय मस्नुआत के किमतों में कमी के साथ ही पेट्रल नायाब हो गया पंप बंद होने की वज़ा से बोतलों में पेट्रल फरोग करने वाले शेहरियों को लूटने में मसरूफ हैं मज़ीज जानते हैं जाफराबाद से बेरोचीफ अता मुहम्मद खोसा की इस रिपोर्ट में वाफा की हकोमत की जाने से पेट्रल सस्ता करके अवाम के लिए अजाब जैसे पहाड खड़ा कर दिया लोग पेट्रल के हसूल के लिए तर्बदरे ठोकरे खाने पर मजबूर हो जाते हैं और महंगे पेट्रल दामू पेट्रल खरीदने पर मजबूर हो जाते हैं जो के अवाम पेट्रोल बोतल माफिया हते चड़ गई हैं बोतल माफिया जगा जगा अपने डेरे जमाए हुए है शाराओं होता ही लाकुँ हो या कौ़मी शाराओं पर बेखोफ खतर महंगे पेट्रॉल फरॉक्त करने लगे जहां चाहे अवाम को पिट्रोल देती हैं एक सो से लेकर ढ़ाई सो रिपे पिट्रोल अवाम को लूट लेती हैं पिए सो पिट्रोल पंप पर दस्तियाब है मगर वहां ऐसा रश्ट के मरीज और बूढ़ी लोग पिट्रोल खरीद नहीं सकते जिल्ए इत्दामिया गाइब ढूडने से भी इत्दामिया का नाम और इशाद नहीं जिससे आवाम को बेदर्दी से बोतल माफिया लूटते हैं आखिर कार ये लूटने का अमल कहां से शुरू होता है वो सवाल हैं जो हवाम और बाशाओर लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं जो बोतल माफिया पेट्रोल लाते कहां से हैं इत्दामिया अगर इन एक्शन होती तो ये ते ये अमल जारी नहीं होता पेट्रोल मालकान इन घिनोने कारोबार में बराबर के शरीक हैं पर तर्स खाकर पेट्रोली मसुनियाती किल्ट को पूरा किया जा और इन बोतल माफिया पेट्रोल मालकान के खिलाफ कारवाई अमल में लाई जाए ताके अवाम सुख का सांस ले सकें और पेट्रोल खरीद सकें केमरा टीम के साथ अताम अमुन को साथ हकूमत की जानिब से कीमतें कम होने के साथ ही मार्किट से पेट्रोल खाइब हो गया सांगला हिल में पेट्रोल का बोहरान शिद्दत अख्तियार कर गया सर्फ पियसो के पेट्रोल पंप पर सील जारी है जहां लोगों का रश्ट लगा रहा है गयर कानूनी तोद पर बनाए गई एजन्सियों पर पेट्रोल महंगे दामों फरोक्त हो रहा है हकूमत की जानिब से रिलीफ मिलने के बावजूद शहरी सस्ता पेट्रोल हासिल करने में नाकाम है डेपिटी डारेक्टर जरही इतलात नवीद असमत काहलू का कहना है गयर की जानिब से रिलीफ मिलने के बावजूद असमत करने के लिए तेकनिकल एडराजिक कमेटी के हर 15 रोज बाद बकायदगी से इजलास मनकित किये जा रहे है और श्वारत मिलने कास्ओही ऑ corruption करने कारी जा रहे है पेस्ट रोजंगी में दिजाम पार्बा हम रहे हैं जक्रमास के लिए हम फ़ते लिए कोर्डिन के करने काई के लिए ने रहे है उसरे सेक नहीं की जा रही है, कास करनों को सुपरेज सुपरेज सुपर वाशाम के बाद करने की है, लुई दसनत कालू डिप्टी डेक्टर जरही इतलाद ने कोही नूर से गुफतू करते हैं बताया। सुपर पंजाब में कपास की पैदावार के हदफ के असूर के लिए तमाम ममकना वसाइल बुरुवे कार लाए जा रहे हैं, मियारी जरी मदाखल की मारकीटों में फरामी यकीनी बनाने के लिए सक्त मानीटरिंग की जा रही है, कैमरेमेन खुरमस्दाद के साथ, फजल असरा अलाकों में काश्टकारों का कहना है कि अचानक फसलों पर लाखों की तादाद में टीडियों ने हमला कर दिया है, जिससे फसले मतासिर हुई हैं, पहले ही लागटून के वज़ज़ से परिशान हैं, उपर से फसलों की खियमत ना होने के बराबर है, मेकमाई खुरा पर की गई, उन्होंने मजीद कहा कि गैर मैयारी अशिया, खुरानोश फरुख करने वालों के साथ आहनी हाथों से निम्टा जाएगा, गरीब काश्टकार की जमीन पर बाएसर मुल्जमान ने कब्जा कर लिया, मना करने पर जान से मारने की धंकियां, पोलिस कारवाई के बजाए मुल्जमान के साथ मिल गई, काशितकार अब्दुलगफार के इनसाफ की अपील है, मजीद जानते हैं, खानवाला से नदीम चाड़िया की ये रिपोर्ट में, खानवाला के चक नमबर दोस्तो चौटी वानल के रियाश अब्दुलगफार ने मीडिया से बाचीत करता हुए का कि उसने दोजाए दो में पुछ मेरा स्कीम के तहर सौकन और दरी रखवा हसल की, और उसे साथ मिलत मुछक्त से इसे अबाद करने में कामियाब हो गया, मकामी जिमीदार बासर कवजा माफिया किया राकिन शाम मुहमद मुहमद अज्जर मुहमद आयूब और रब नवाद ने इस पर राद आद ही से पर कवजा कर लिया और बकाय से पर कवजा करने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे जान से मानने के धंकियां भी दी जा रहे हैं, मुहमद अज्जर का फूर और उनके साथ उने इहतजाज करते हुए, डीपियो रहिमिर खान, डीएस पी लियाकतपूर, असेस्टेंड कमिशनल लियाकतपूर से कवजा माफ़ा के किलाफ कारवाई करने और जान का ताहफूद को देने पर कार मतालबा किया है। चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिश से. लेकिन पुली जो है, वो मुकदमात तो दर्च करती है, लेकिन दूसरे ही रोज जो है, वो पतंगबाद अपनी जमानत करवा के आ जाता है। इसी तरह से जो आज भी इसी वाक्या आया हुआ जो है, वो के जो है, वो शमाली चोनी के इलाका में जो है, वो नोजवान गले पर दोर फिरने से जो है, वो जांबाक हो गया। सीसीप्यो लहूर और डी-एजी उपरेशन की जानी से सर्फ एक्षिन लिया गया, जिस पर जो है, वो सीसीप्यो लहूर जुलफकार हमीद की जानी से काइम मुकाम एसाचो जो है, वो शमाली चोनी को पूरी तोर पर मुटल करके पुलिस लाइन बजवा दिया गया है, जैसे ही दोर फिर तो उसकी शारक जो है, वो कटगी थी, जिसको जो है, पौरी तोर पर डबल डब बन डबल कू की मदद से, जो है, वो मुकामी अस्था मुन्किल किया गया, लेकिन वो जखमों की ताब नाला आते होए, दम तोड़ गया, डॉक्टर जब यही कहना था, ज जो है, वो शारक ज्यादा जो है, अंदर तक कड़ चुकी थी, जिसकी वज़ा से खुन ज्यादा बह गया और जो है, वो नोजवान मौत के मूँ में जला गया, पतंगबादों की फिर अगर बात की जाए, तो शेहर लाहर में आए रोज जो है, पतंगबादी का सिलसला दि बहुत शुक्रिया वसीम सावेराब का तफसिलात से अगाह कर रहे थे, शेहर कायद में डाकू बेलगाम, शेहरी माल के साथ साथ जान से भी जाने लगे, स्टोर में दुराने डगेती मुज़ाहमत पर मलिक साबर को गोली मार कर कतल कर दिया गया, वर्षा की आला हुकाम से इनसाफ की अपील, मजीद जानते हैं काशिव खोकर की इस रिपोर्ट में, शेहर कराची में बढ़ती हुई स्ट्रीट कराइम की वारदातों में, साबिड साब जो है शहीद हो गए, डगेतों ने उनको गोली मार के शहीद कर दिया है, उनके लवाईकिन से बात करेंगे कि उनका क्या कहना है, मासुम छोटे बच्चे हैं जो वो छोड़ के गए हैं। आज जा हैं वे बपा के कातिलों का रूड़ पापा को ची लिए हमा ड़े ने पापा के बगर्ड़ दे सकते हैं। अबी तक मेरे अब्बू की गतल कांड़ नाफिज करने वाले रादर इदारे का कोई पता नी चला अबी तक कोई एमारे पास निया है, हमारे कोई सुनने वाला भी तक नी आया है, हमें चीर जर्स्टिस ऑपाकिस्तान से गुषरनर अफ सिंट से प्राइम इनस्टर ऑपाकिस साथ मासूम बच्चे वो छोड़के गएं उन बच्चों का मुतालबा है चीफ जस्टिस आफ पाकिस्तान से वदीर आला सिंद से आईजी सिंद से डीजी रेंजर से के मेरे पापा के कातिलों को फोरण गिरफ्तार करके कैफिरे किरदार तक पुछाया जाए साही वाल में सफा कातलों ने पांच बेनों के इकलोते भाई को कतल कर दिया थाना फटेशेर की हदूत तरक बिन जियाद कालूनी में 25 साला हैदर जो पांच बेनों का इकलोता भाई था घर की तरफ जा रहा था कि ना मालूम मोटरसाइकल सवार गोलियां मार कर फरार हो गए पॉलिस ने बजुहाद जानने के लिए शवाही दिकटे करना शुरूर कर दिये हैं खानका डोगरा में क्रिकट की जीत दूसरी टीम को बरदाश ना हो सकी महला मुहमदपुरा के 16 साला हसना ने छोटे भाई अली हसना के हमरा क्रिकट मैज जीता तो मुखालिप टीम के खि पेले बेटों ने फाइरिंग करके मा को कतल कर दिया मुल्जिमान की बाप शुकत अली से दूसरी शादी पर रंजिश चल रही थी इससे कबल भी मुल्जिमान ने अपने बाप और सुतेली मा को फाइरिंग करके जखमी किया था फिरोजवाला के नवाही अलाके बेगम कोट में छीमावाला को में लेसको की लापर वाही एक कोट जान ले गई चट के उपर से गुजरने वाली 11,000 केवी तारों से करंट लगने से नोजवान जांपको गया आकप नामी नوجवान घर की चट से दर्वाजा लेने गया था के बिजली की तारों से चुग गया आकप को तश्विशनाक हालत में हस्पताल मुन्तकिल किया जा रहा था जो रास्ते में दम तोड़ गया नोडेरों के नवाही गाओं सावल जर्वार के अलाके में सिम नाले से नामालूम शक्स की नाश बरामत जिसकी शनाक ना हो सकी इतला मिलते ही पॉलिस थाना गड़ी खुदाबक्च बोटो मुका के मकाम पर पहुँच गई और अलाका मुकीनों की मदद से नाश निकाल कर हस्पताल मुन्तकिल कर दी थाना जला राइया पॉलिस की जराम पेशा नासर के खिलाव कारवाईया मुक्लिफ वारदातों में मलावस तीन डिकेट गिरफतार मुल्जिमान से वारदातों में इस्तमान वाला असलिहा बरामत कर लिया गया मसीद जानते हैं लोधराँ से बिरोट चीफ काजी मली अबास की इस बिरोट बिस्टर पलीस फफिसा लोधरा सेयत करावसन के हदार पर दिला लोधरा में जराम पेशा नासर के खिलाव करेक्टर नचारी है थाना जला राएं के एस सचो जफर गर्वां के सार वराई में चौकी थाना जला राएं के इंचारज असिस्टेंस हाब इंस्पेक्टर जफर इकबाल बुर्ण ने पुलीस टीम के हमरा जरायम पेशानाज से के खिलाब कारोईया करते हुए डिकेती के मुख़व वारदातों में मुलवस तीन डिकेतों मुखसीम और फगन्यू, शाकर और अबदर्मान को गिर्फतर कर लिया पुलीस ने मुख़वां के कब्ज़ से वारदातों में इस्तमाल किया गया असला एक कलेशन को दो पिस्टर और गोलिया बरामत कर ली पुलीस ने मुख़वां के खिला मुकानमा दग करके मज़ीद तफ्टीश का अगास कर दिया है डिस्टर पुलीस एफिसस से ये करावसा였습니다 ने दिकेटिके मुख़वारदातों में मुलव Hughes तीन दिकेटों को गिरिफतार करने पर थाना जला आराएं पुलीस टिम की कारकर्दी को सराइ डिस्टर पुलीस अफिसस से एक्राफसा ने इस मौके पर मीडिया से गुफ्सू करता हुए कहा के जरायम पेशा अनासर के खातमा मेरी अवली इंतर्जी है जरायम पेशा अनासर के खिलाफ दिला भार में करेक्ट बन चाहिए रहेगा और जराहिम पेशा अनासर के साथ एहनी हाथ उसे निप्टा जाएगा कैमरा टिम के साथ डक्टर काजम अबास बलोच बियर चिफ कोईनो निस लोदरां सक्कर पोलिस ने अमनामान की सुरतिहाल बलकरार रखने के लिए जराहिम पेशा अनासर के गिर्द घेरा तंग कर दिया है स्स्पी एरफां समू के मताबक दुराने गश्ट वारदात की नयत से चुपे मुल्जिमान ने पोलिस पार्टी पर फारिरिंग कर दी पुलिस की जवाबी कारवाई में मतद्द मुकदमात में मत्तूब जाकू कलंदर बख्ष को जखमी हालत में गिरफतार कर लिया गया चांद रोज कबल भी मुल्जिम को गिरफतार करने के बाद छोड़ दिया गया था डिस्ट्रिक पॉलिस अफीसर बहावलनगर कुदूस बेक की हदायत पर जरायम की बिखकनी के लिए पॉलिस का क्रेकडाउन जारी है S.H.O. थाना सीची एजवीन इंस्पेक्टर आरफ बाज्वा की सरबराही में A.S.I. रिजवान अबास ने पॉलिस टीम के हमरा का रवाई करते हुए दो साल से मफरूर एक कैटेगरी के इश्तिहारी मुहसन को गिरफतार कर लिया D.P.O. ओकाडा उमर साइद मलिक के इहकामात पर पॉलिस थाना हजराशा मुकीम ने हावाई फायरंग करके हलाका में खोफ औहराज फिलाए और असलिह की नुमाईश की वीडियो और सोशल मीडिया पर अपलोड करने वाले दो मंचलों को गिरफतार कर लिया जिनकी शनाकत अब्दुला जट और मुबीन बटी के नामों से हुई है S.H.O. अंजम जिया ने दोनों मुल्जिमान पर अलग अलग मुकदमा दर्च करके कारवाई शुरू कर दी है बार्खान में एकसाइस की खुफया इतला पर कारवाई ट्रक की खुफईया खानों से करोड़ रुपे की मालियत के पंद्रामन चरस वरामत कर लिगाई मुल्जिमान गिरफतार चर्ट स्कुेटा से बरास्ता रुकनी मुल्तान मुलतान मुलतान की जा रही थी खुफिया इतला मिलने पर आफिसर हवीबर रह्मान और एकसाइस इंस्पेक्टर अजाद खान ने टीम के हमरा चेक पोस्ट पर ट्रक को रोक कर तलाशी शूरू की तो खुफिया खानों से पंद्रा मंच चर्स बरामत कर ली गए मियाँ वाली में थाना बांगी खैल पोलिश ने असलिहा स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी बारे मिगदार में असलिहा बरामत करके मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्च कर लिया गया S.H.O. थाना बांगी खैल फैजए हमीद खान ने टीम के हमरा चेक पोस्ट शकर करदा पर असलिहा और मनश्याद की रोक थाम के लिए चेकिंग के दौरान कोहाट से आने वाला मोटर साइकल की तलाश ली जिससे दो पिस्टल, तीस कार, तीस कार्टूस और दो मैगजिन बरामत हुए लिया की तहसील करोड लाल इस्तन के नवाई इलाका थाना फत्रपूर की हदूद बेचमान अल्ला शहीद में खारी गेंग के साथ कारिंदों की जानिब से राद गए सरकारी लकडी चूरी की कोशिश फारिंग से फरेस्ट गार्ड जखमी बसी जानते हैं रिजवान चीमा की इस रिपोर्ट में के नवाही इलाका थाना फत्रपूर की हदूद बीट मानूला शहीद में खारी गेंग के साथ करिंदों की जानिब से राद गए सरकारी लकडी चूरी की कोशिश दुराने गश फरेस्ट गार्ड मुहंबन नवीद के मौका पर पहुँचने पर खारी गेंग के साथ किनिंदों में से छे फरार होने में कामयाब हुए जबकि एक करिंदा को मौका से पकड़ लिया गया खारी गेंग फारिंग करता हुआ फरेस्ट गार्ड पर हमला आवर हुआ और अपना साथी च्ड़वा कर फरार होने में कामयाब हो गया हमले के दुरान गोली फरेस्ट गार्ड को उंगली पर लगी जिसे तैसीर अस्पाल मुन्तकिल किया थाना फटेपुर पॉलीस ने मोके पर पहुंचकर कारवाई किया फरेस्ट गार्ड की मुदायत में तीन नामजद मुल्जिम और चार नामलूम अफराद के खलाव मुकदमा दर्श किया फरेस्ट गार्ड ने थाना फटेपुर के A.S.I. फ्यास पर संगीन अलजामात में लगा दिये फरेस्ट गार्ड का कहना है जो पलीस ने अपनी तरफ से मेरी F.I.R. में कारवाई लिखी है पलीस कारवाई फ्याद अमद वरेश साब ने वो सरा सर गल्त लिखी है मैंने मौका पर इनको खौल दिये वो भी इन्होंने शो तक नहीं किये ना मेरे पिस्टल का जिकर किया है ये सरा सर गल्त कारवाई फ्याद अमन वरेश साब ने लिखी है कि इस मौमले पर डीपियो लिया हसन अकबाल का कहना है कि मेडिकर रिपोर्ट पर करून के मताबिक मुकदमा दर्श किया गया है मुकदमे में सरकारी काम में मुदाखलत की दफाद भी लगाई गई है फ्रेस कारड ने वजीर आजम इमरान खान और वजीर अलब पंजाब से फ्रेस कारड के तहफ़ज की अपील भी की है खानपूर में एहल खाना को नशावर चीज़ किला कर 16 साला लड़की को मुवयना तोर पर अगवा कर लिया गया वाक्या थाना सदर की हदूर चेक 17 बस्ती लाड़ा में पेश आया वज़सा एहल इलाका के हमरा सरापाए इहतजाज है डीपियो से नोटिस लेने का मतालिबा किया है वालिद अब्दुलमजीद का कहना है कि मुल्जिमान बशीर नादर और अम्तियास ने मेरी बेटी समरीन को अगवा किया वज़सा की दर्खास पर थाना सदर पुलिश ने मुकद्दमा दर्च करके चूनिया में दर्चा चाहरम के मुलाजमीन का बज़ट में तनखुआहे ना बढ़ाने के खिलाफ इहतजाज मुलाजमीन का कहना था कि तनखुआहे ना बढ़ाना हमारे साथ जियादती है मुल्की आलात के पेशे नजर हमारी तनगाहों में 30 पीसद इजाफा किया जाए मुझाहरी ने हाथों में प्ले कार्ड उठाए थे जिन पर बजट नामन्जूर के नारे दर्श थे शिदाद कोट के अलाके कबू साइद खान में जामशोरो पॉलिस की जियादतियों और बिला जवाज गोरों में चड़ाई के खिलाफ खोसा वरादी सरापाए इहतजाज है मजीद जानते हैं अब्दुल्हमीद भट्टी की इस रिपोर्ट में मांजन में पॉलिस की जानब से खोसा कबिले पर वहशन या तशदोद और चार दिवारी की तकद्स पामाल करने के खिलाफ कुबो सेद खान में एहतजाजी मظाहरा किया गया खोसा कबिले की शख्सियाद और सियासी और समाजी तन्जीमों की जानब से इजार यकजती तोर पर गौादर मोटरवे रोड पर एहतजाजी मظाहरा किया गया मظाहर इनकी जानब से जामशोरो पुलीस की खिलाफ सक्त नारे बाजी की गई खोसा कबिले से तालुक रखने वाले मामद दयूब खोसो अख्तर अजीज खोसो अमीर चान खोसो गुलाम शबीर खोसो समेट दीगर का कहना था कि जामशोरो एसेसपी ने पूर अमन एहतजाज करने वाले खोसा कबिले के अफराद पर बिला जवाज फाइरिंग की और चार दीवारी तकदस पामाल करके मासूम बच्चों और खोवातिन को तशदद का निशाना बनाया जिस वाके की जितनी भी मजबत की जाए कम है पुलीस ने अवाम की तहफूज होती है अवाम की जान वाम का तहफूज करना उन पर फर्ज है कोसा कबिले पर तशदद करके पुलीस ने थाबित कर दिया कि वो खुद बड़े विश्टियारी मुल्जमान हैं मुकररीन ने सिंद हुकूमत से मतालबा किया कि मतालका वाके की शफाफ इंकौाइरी कराई जाए और वाके में मुल्जमान को सख्त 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 सजा दी जाए कैमेरामेन राजा अल्ताफ के साथ लाड़काना में सीवल सोसाइटी जियो खोसा इत्तिहाद लैस एफ और वुकला बरादरी ने एसस पी जामशोरों की गाउं संगार खोसों के मकीनों पर बिला जवास चड़ाई करके तजलील करने के खिलाफ रेली निकाली जो काईमशा बुखारी रोड़ से शुरू होकर प्रेस कलब पूंची जहाँ मुझाहरी ने एसस पी जामशोरों के खिलाफ नार बाजी की कोहार्ट वियन में कबाईले अजला वजीरस्तान खैबर और अगजई और बनो के इतलबा का मतालबात के हक में मुझाहरा मजीद जामते हैं फिजान बनोरी किस रिपोर्ट में कोहार्ट स्टूडं फिडरेशन के ज़ेरे इहतिमाम का चैरी चौक से एत्जाजी रेली और कोहार्ट प्रिस येसित लपके सांवने इत्जाजी मुझाहरा किया गया इतिजाजी मुझायरे में खेबर, वजीरस्तान और अग्जाई बनू और कौार्ट इनसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के सदूर ने हकूमत से मतालबा किया कि कबाईली इसलाम में 3G, 4G की सहूलत मौझूद नहीं तो आनलाइन किलासिस कैसे ली जाएं। हुकूमत से हमारा ये मतालबा है कि हमारे जो बैसिक फेसिलिटी है, वहां पर ऑनलाइन किलासिस के बारे में वो इंटरनेट की अदम मौझूद गी है। यूरप अगर इस तरह के फैसले करते हैं तो वो लोग पहले अपने बुनियादी ज़रूयात को देखते हैं, वहां पर हर किसम के फैसलेटी है, तब ही वो लोग ऐसा रूल एपलाई करते हैं। मुझारीन ने हाथों में प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर उनके मुतालबात दर्श थे, इनका कहना था कि और हम एचिसे से ये मुतालबा करते हैं कि हमारे कबाईले अजलाब पहले कोरुना से पहले भी बहुत से आपरेशन और रटेरंट से मुतासर हुए हैं। तो लबा इस चीज़ को सपोर्ट भी नहीं कर सकते हैं। चैनियोट में मुन्तखिब नुमाइंदोर इंतजामिया के खिलाफ अनोखा इतजाच तीन माथ से मेंट शहरा पर खड़े सेवरच के पानी में धान की फासल काश्ट कर दी। मश्रकी पंजाब को जनूबी पंजाब से मिलाने वाली वाहद मेंट शहरा का वजूद खत्म गंदा पानी जमा होने से सड़क दल्दल की शकल एक्तियार कर गई जिससे हादसात मामूल बन गए करोडों की लागत से तैयार जंगरोड तालाब का मनज़र पेश करने चार दिन कबल बेपारी शफी खलीजी से वारदात के खिलाफ इहतचाच इस मौकर पर मुझाहरीन का कहना था कि चार दिन कबल डाकू रकम च्छीन कर फरार हो गए थे थाने में रिपोर्ट दर्च कराई मगर एसेचों ने कोई कारवाई नहीं की दूसरी जाने तीन माह पर जमीन तंकर दी वडेरे ने गुंडो की मदद से प्लाट पर बनी दिवारे गिरा दी शकील एहमत का कहना है कि ये प्लाट हमारी मलकियत है तमाम कानूनी काखजात मौजूद हैं कब्जा मेरा है जबके हमारा हमसाया गुंडो की मदद से प्लाट पर कब्जा करना चाहत फोर्ट अबास के अलाके चिष्टियां कालूनी का सेवरिट सिस्टम नाकारा गंदा पानी छैरों से गलियों में जमा गुज़रना मुहाल हो गया ताफ़ून की वज़ा से मुजी अमराज फैलने का ख़द्शा पैदा हो गया अहले लाका की जाजिए से मियोंसिपल कमेट्टी में बारहां शिकाया दर्ज करवाने के बावजूद किसी कानों पर जूँ तक नारिंगी असिस्टन कमिशनर एहमद सलीम चिष्टी से फोरी तोर पर नोटिस लेने का मुतालबा सरकारी एकामाद पर अमल निजी शुगर मेल्स मियाचनू यूनिट वन में सरकारी रेट पर चीनी की ओपन फ्रोक्ट शुरू करोना वाइरस के पेशे नजर खरेदारों के लिए तमाम इंतजामात मुकमल कर लिया गए मजीच जानते हैं वच्छामाला से कमर्जबान की इस रिपोर्ट में खानेवाल रोड पर कैम जे के शुगर मेल यूनिट वन मियाचनू की इंतजामिया का है सन एकदाम हकूमती हकामत पर अमल करते हुए चीनी के ओपन आफर के साथ सरकारी रेट पर फरोगत का सिर्सला शुरू कर दिया है ताकि चीनी हर जरूरत मंद के घर तक पहुंच सके चीनी की फरोगत के सिर्सले में मुफलिफ शहरों में चीनी के ओपन और सरकारी रेड़ पर फरोगद करने के स्टार्ज भी लगा जा रहे हैं वित्रीन साव के गरुप है पूरा उनने पहला इनिशिटेव लिया है और हमारे त्माम जो गरुप की छे मिले हैं वो आज से उनने जो है वो इसको स्टार्ट कर दिया हुआ है कोई शिक्स फीट के डिस्टेंस है दारे लगाये हुएं अपने गलव और ये मास्क पहन कराएं शिक्स फीट पे खड़ें कोई रिस्टिक्शन नहीं है जो मर्जी आए अपना शनाफ्ति कार्ट दे उन्हों ने ये भी बताया करोना विरस के पेशे नजार में गेट पर तमा मिफादी अंद्जामात मुकमल किये गए हैं आने वाले हर शाक्स का टपरेचर चेक किया जाता है सैनी टैजर सोशल डिस्टेंसिस का खास क्याल और दीगर हकूमती 220 पर भी अमल करवाया जा रहा है कैमरा मैं टीम के साथ कमर जमान को इनो नियोद वीजिया वाला मुस्लिमी गनून के रहनमा मिंबर कौमिया समली हलका आने 71 चोधरी आबिजरा कोटला ने खारिया में मीडिया से गुफटगू करते हुए कहा है कि हकूमत की तरफ से पेश करदा हिंसों का हेर पेर है मुल्की तारिख में पहली बार किसी हुकूमत ने सलाना बज़ड में सरकारी मुलाजमीन की तनखाहूं और पेंशन में इजाफा नहीं किया वो कोटेस्ट नहीं किया जो हमने करना था क्योंकि इसका मामला बहुत सीरियस दावरा आपने देखा ही है कि नासर मलाजमीन की तनहाएं पेंशनों में अजाफा क्या करना था उन्होंने जो रोस मरा के जो मामला थे और जो खास बज़ड थे उनमें कोई कमी नहीं की लेकर जो अवामी अवाम की दूरियात है उनमें शदीत रहीं कमी कर दिया और मैं यहीं नहीं समझे रहा कि यह बज़ड जो है यह किसी सूरत भी यह एक साल इस मलक को चलने नहीं दे यह इतना कमजोर बज़ड है अगर इस पे कुछ ठोस फैसले ना किया गए तो पाकिस्तान की एकानमी पहले ही हतम हो चुकी है विफाकी हकोमत करोना वबा को रोकने में नाकाम हो चुकी है सिन्ध हकोमत ने सबसे पहले लांग टून करके साबित किया कि हकोमत आवाम की बलाई चाहती है असीफ लिजड़डारी फरे आलतार पूर रहाई कमेचि के मरकजी बानी गाजू मलार ने बड़चा प्रेस में प्रेस कॉनफरन्स करते हुए कहा है के विफाक आवाम की बलाई के लिए काम करने में रकावट बन रहा है आसिफ जर्दारी से इत्याब हैं करोना की वज़ा से इत्याती तदाबीर पर अमल कर रहे हैं गर्मी के शिदद बढ़ते ही शेहरियों ने एर कूलर्स की दुकानों का रुख कर लिया एर कूलर्स के खीमतें बढ़ने से खरीदार और दुकानदार दोनों परेशान मजीद जानते हैं टॉबर टेक्सिंग से नवीद मुसा की इस रिपोर्ट में टॉबर टेक्सिंग गर्मी की शिदद के अजाफे के साथ ही शेहरियों को गर्मी की फिकर सताने लगी तो शेहरियों ने एर कूलर बनाने वाली दुकानों का रुख कर लिया वारंबार्ट के एर कूलर की कीमत बढ़ने से शेहरी और दुकानदार दोनों ही परेशान दिखाई देते हैं बाराबार के एर कूलर गर्मी की शिद्द को कम करने के साथ साथ बिजली की भी बच्चत हो जाती है पांदार का कहना है कि हम सोलर पैनल एर कूलर बनाते हैं बाराबार के एर कूलर गर्मी की शिद्द को कम करने के साथ साथ बिजली के बिलो में भी बच्चत हो जाती है इस साल की निस्बदी साल करोना और लॉक डॉंन्ड की वैजतें बूत कारोबार मताफिर हुए हैं लॉक डॉण और पारुऑ दोड़िया से कश्टमर गरों से नहीं निकड़ रहे हैं पिछले साल बहुत अच्छा कारोबार ता लेकिन इतना अच्छा कारोबार नहीं है एक एक दो कस्टमरा आते हैं बस एर कॉलर मांग बहुत कम है शेरी का कहना है कि गर्मी बहुत ज़्यादा है एर कॉलर लेने आया था लेकन यहां पर सोलर कॉलर की कीमत गुज़शता साल की निस्बत बहुत ज़्यादा होने थे एर कॉलर खरीना हमाद। रिश्वत लेते हुए रंगे हाथो गिरफतार कर लिया और मुकदमा भी दर्श कर लिया गया है। मैकमा इरिगेशन जिला लहौर के क्रेप सब इंजीनियर मुहमद अफदल को मदई कौसर अल्यास से 15,000 पे रिश्वत लेते हुए रंगे हाथो गिरफतार करके मकदमा 11,20 दज करके गिरफतार कर लिया है। मुल्दम ने मदई मकदमा से इसकी जमीन के मलहका नहरी खाल की प्रिमाइश के लिये रिश्वत तलब की थी जिसको मुहमद अहमद असिस्टन डारेक्टर इंटी क्रेप्शन ने मजस्ट्रेट की मजूदगी में गिरफतार करके रिश्वत की रखम 15,000 रपे बरामत कर लि इंटी क्रेप्शन टीम ने मुल्जम को रंगे हासो गिरफतार करके हदकड़ियां लगा ली। लाहर डिरेक्टर इंटी क्रेप्शन लाहर रिजन ए के हदायात पर रेडिंग तीम तश्कील दी जी जी इंटी क्रेप्शन लाहर गोहर नफीज का ये कहना था और डी जी इं आताहिर महदी आपका तफसिलात से आगाह कर रहे थे इसके साथ ही न्यू स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मुझीद खबरों और अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहे प्रहे थाइब कर दो कर रहे थे बारे साथ ही न्यू से बारे से फिल वक्त इतना ही